तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए मध्य प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा वर्ग दो तेरह मई फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस, जहां पर आज हमारे पास में बहुत सारे प्रश्न आ गए हैं। पवन सिसोदिया जी ने आज हमको प्रश्न भेजे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद पवन सिसोदिया जी का। इन्होंने एग्जाम सेंटर से बाहर निकलते ही काफ़ी सारे प्रश्न इन्होंने हमारे पास में भेज दिए। ठीक है, आपका भी अगर अगली किसी भी शिफ्ट में एग्जाम है तो आप अपने प्रश्नों को seven zero five two five four seven double zero three इस व्हाट्सएप नंबर पर ज़रूर से ज़रूर सेंड कर दीजिएगा एग्जाम सेंटर से बाहर निकलते ही अपने नाम के साथ में। ठीक है, उससे क्या होगा, दूसरे लोगों की मदद हो सकेगी और आपका अगला जो भी एग्जाम होगा तो ये प्रश्न वहाँ पर रिपीट होकर के आएंगे, तो इन प्रश्नों को जो है हम एक टेस्ट सीरीज के माध्यम से आपको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है उपलब्ध करा देंगे। ठीक है, सारे प्रश्नों को। तो चलिए शुरुआत करते हैं, बिना समय गवाए हुए वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा। लास्ट में हम आपको ये भी बताएंगे कि आज की शिफ्ट में कितने कितने नंबर जो है यहाँ पर भावी शिक्षकों के आए हुए हैं। इसके अलावा आज के जो इस शिफ्ट में कौन कौन से टॉपिक से प्रश्न सबसे ज़्यादा पूछे गए हैं। पार्ट ए का जो तीस नंबर है उसमें क्या पूछा गया है वो भी हम आपको बताने वाले हैं। इंग्लिश के प्रश्न कैसे कैसे आए हैं, हिंदी में क्या पूछा गया है, और बाल विकास के लगभग आठ के आठ पूरे प्रश्न हमको मिल चुके हैं, तो बाल विकास के भी पूरे प्रश्नों को हम आपको यहाँ पर कराने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लेना। आज सुबह हमने पी क्यू आर एस की ट्रिक वाली वीडियो अपलोड की है, वो भी जरूर देख लेना। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। पार्ट ए की अगर हम बात करें तो पार्ट ए में आज हिंदी की बात करते हैं तो चार प्रश्न आज गद्यांश से आए हुए हैं हिंदी में, ठीक है, और चार ही प्रश्न आज पद्यांश से भी आए हुए हैं। ठीक है, चरण कमल में कौन सा समास होगा ये यहाँ पर पूछा गया है, तो कर्मधारय समास इसका सही आंसर हो जाएगा। जहां पर भी रूपी शब्द देखने को मिलता है वहां पर कर्मधारय होता है, चरण रूपी कमल, ठीक है ना, या कमल रूपी चरण, ऐसे आप कह सकते हैं। तो यहाँ पर चरण कमल में कौन सा समास होगा, तो जो है आपका कर्मधारय समास यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक शब्द का अनेक शब्द जो है इससे भी एक प्रश्न आज पूछा गया था। और जो आपका पद्यांश है तो पद्यांश में जो है इसका शीर्षक क्या होगा ये प्रश्न पूछा गया था। तो कुल मिलाकर के दस नंबर की आपकी हिंदी आई थी और किस तरह से पूछा गया था हिंदी में सारा हमने आपको बता दिया। ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं अपन इंग्लिश की ओर चलते हैं। इंग्लिश में आज चार पी क्यू आर एस पूछे गए, पांच प्रश्न जो है टोटल पूछे गए थे, जिनमें चार प्रश्न पी क्यू आर एस के पूछे गए हैं। पी क्यू आर एस की एक बेहतरीन वीडियो आज सुबह इस वीडियो से जस्ट पहले हमने अपलोड की है, जो एमपी टेट में आपके अभी प्रश्न आए हुए हैं, कुछ प्रश्न हमारे पास में आ गए थे। इसके अलावा पटवारी की पूरी आंसर की हमारे पास में है, तो पटवारी के भी सभी प्रश्नों को मिलाकर के एक वीडियो हमने पी क्यू आर एस की अपलोड कर दी है, जाकर के जरूर देख लेना, वहां से आपके पांच नंबर पक्के हो जाएंगे। ट्रिक के माध्यम से आप चुटकियों में ये पांच नंबर अपने प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, वैसे इस वीडियो के अंत में इसी स्क्रीन पर आपको उस वीडियो की लिंक भी दिख जाएगी, जहां पर आप क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। ठीक है, चलिए एक प्रश्न आपका आया था टैलेंटेड की जो है करेक्ट स्पेलिंग क्या होगी, ये आज यहाँ पर पूछा गया था। ठीक है, मैथ की बात करते हैं तो तीन प्रश्न मैथ के आए थे और तीन को तीनों प्रश्न जो हैं वो आपके बॉडमास नियम से जो है मैथ के प्रश्न पूछे गए थे। चलिए बात कर लेते हैं बाल विकास की, तो बाल विकास के कुल आठ प्रश्न आए हुए थे आज, जिनमें जो है गिलफोर्ड से एक प्रश्न आया था, एक प्रश्न कोहलबर्ग का आया था, अंतर्दृश्य सिद्धांत से एक प्रश्न आया था, एरिक एरिक्सन की थ्योरी से एक प्रश्न आया था, गेस्टालवाद क्या होता है वहां से एक प्रश्न आया था, एक प्रश्न आपका बुद्धि से पूछा गया था। उसके बाद में कक्षा सात का कोई बालक कक्षा छः के प्रश्नों को हल नहीं कर पा रहा है तो आप उसके लिए क्या करेंगे, उसे क्या समझाएंगे, ये प्रश्न पूछा गया था। किसी परीक्षा में किसी बालक का, का जो है वो कम अंक आया है, उसको प्रेरणा देने के लिए आप क्या करेंगे कि कैसे वो अपनी जो है अपने अंदर ये प्रेरणा ला सके कि हाँ आप भी और अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं। तो ऐसे थोड़ा सा मेंटल के मेंटल लॉजिकल के आधार पर भी बाल विकास आपसे पूछा गया था। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं जीके की। तो जीके में भी आज बहुत सारे प्रश्न हमको मिल गए हैं जीके के। तो जीके में अगर हम बात करें तो पहला प्रश्न था हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके क्या कर दिया गया है, तो आपको पता है हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके रानी कमलापति रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। कब ये चेंजमेंट हुआ था, किसने जो है इसका उद्घाटन किया था, आइए देख लीजिए। तो 14 नवंबर 2021 को हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके रानी कमलापति के नाम पर कर दिया गया। ठीक है, 15 नवंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने स्वयं इसका उद्घाटन किया था, इसलिए यह प्रश्न महत्वपूर्ण है। पटवारी में 3 से 4 बार यह प्रश्न पूछा गया था, तो फॉरेस्ट वगैरह एग्जाम में भी आने की बहुत ज़्यादा संभावनाएं हैं। आगे बढ़ते हैं, अजंता एलोरा की गुफाएं प्राचीन बौद्ध परिसर हैं, ये कहाँ पर स्थित हैं? तो सही आंसर है भारत के महाराष्ट्र में अजंता और एलोरा की गुफाएं स्थित हैं। तो देख लीजिए, अजंता और एलोरा की गुफाएं महाराष्ट्र में स्थित हैं। एलोरा की गुफाएं जिन्हें स्थानीय रूप से वेरल लेनी के नाम से, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, वेरल लेनी, ये प्रश्न पूछा गया था पटवारी में और लोग इसको छोड़कर क्या थे, कुछ पता ही नहीं था कि वेरल लेनी क्या होता है। तो वेरल लेनी जो है वो अजंता की गुफा जो है उसी का एक नाम है। ठीक है, जाना जाता है। औरंगाबाद चालीसा गांव मार्ग औरंगाबाद के उत्तर पश्चिम में 30 किलोमीटर की दूरी पर यह भारतीय राज्य महाराष्ट्र में ये जो है गुफाएं स्थित हैं। ठीक है, आगे बढ़िए। अशोक लीलैंड के वर्तमान सीईओ कौन है, ये पूछा गया था। तो सेनू अग्रवाल जो है वो अशोक लीलैंड के वर्तमान में जो है सीईओ हैं। ठीक है, देखिए तो हिंदुजा कंपनी की प्रमुख भारतीय कंपनी अशोक लीलैंड ने सेनू अग्रवाल को कंपनी का एमडी और सीईओ नियुक्त किया है। अशोक लीलैंड ने तत्काल प्रभाव से उन्हें कार्यभार सौंपने की जो है जिम्मेदारी दी है। तो सेनू अग्रवाल को जो है अशोक लीलैंड का जो है आपका एमडी एंड सीईओ बनाया गया है। ग्वालियर महिला हॉकी एकेडमी की स्थापना कब की गई थी? तो वर्ष 2006 में ग्वालियर महिला हॉकी स्टेट जो एकेडमी है इसकी स्थापना ग्वालियर में की गई थी, ये आपको याद रखना है। तो महिला हॉकी कहाँ पर है? ग्वालियर में है। बाकी टेबल टेनिस कहाँ पर है और, और जो एकेडमी है वो कहाँ पर है, ये सब आपको पढ़ करके जाना, क्योंकि उज्जैन वाली जो एकेडमी थी साहित्य एकेडमी वो पूछ लिया था, तो आगे आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, तो चलिए ये महत्वपूर्ण जीके के प्रश्न थे। आप सीधे चलते हैं पार्ट बी, जहां पर हम साइंस को कवर करने वाले हैं। साइंस के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हमको मिल चुके हैं, हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में आपको जानकारी देंगे। तो भाई वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। ध्वनि प्रबलता की इकाई क्या होती है? कल भी पूछा था, आज भी पूछ लिया है। तो ध्वनि प्रबलता की जो इकाई है वो डेसिबल होती है। देखिए एक बात आपको क्लियर कर दें, अगर आपने एनसीईआरटी का कक्षा 10 तक का अगर आपने साइंस पढ़ा हुआ है तो आप इन प्रश्नों को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं और काफ़ी अच्छे नंबर लेकर के आ सकते हैं। कल जो है एक छात्रा ने अपना जो है, छात्रा नहीं कहेंगे भावी शिक्षक कहेंगे, भावी शिक्षक ने अपना स्कोर शेयर किया था, उनके 136 नंबर थे और उन्होंने फोटो खींच करके भेजा था। जितने भी प्रश्न उनको याद थे वो सारे प्रश्न जो है फोटो खींच करके हमारे पास भेज दिया था, जिसको हमने जो है आज जो है थंबनेल में लगाया हुआ है। उनके 136 नंबर आए थे। उनका ये कहना था कि सर मैं केवल और केवल मैंने कोई पढ़ाई नहीं की है, सिर्फ मैं बच्चों को पढ़ाती थी एन बेस पर जो है एनसीईआरटी स्कूल में बच्चों को पढ़ाती थी, उसी के आधार पर मेरे 136 नंबर आए हैं, ठीक है ना। तो अगर आप बेसिक नॉलेज रखते हैं तो आप आराम से पास हो जाएंगे। चलिए ध्वनि की तीव्रता की बात करते हैं तो ध्वनि, ध्वनि की प्रबलता सामान्यतः डेसिबल में मापी जाती है। डेसिबल का संक्षिप्त रूप जो है वो डीबी होता है, डीबी में इसको जो है दर्शाया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। जैविक समुदाय में प्राथमिक उपभोक्ता कौन होता है? जो शाकाहारी होते हैं वो जैविक समुदाय में प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं। प्राथमिक उपभोक्ता क्या होता है ये हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं, ठीक है ना। चलिए फिर से आपको बता देंगे। तो किसी जैविक समुदाय में शाकाहारी यानी कि बकरी, हिरन आदि जीव वे प्राणी हैं जो उत्पादकों यानी कि हरे पादप का भक्षण करते हैं, इसलिए इन्हें प्राथमिक उपभोक्ता कहते हैं। यानी कि जो हरे पादप, हरे पादप को क्या कहते हैं, जो है वो उत्पादक कहते हैं। तो इनका जो भक्षण करते हैं उन्हें हम प्राथमिक कहते हैं, ठीक है ना। तो जो बकरी और हिरन वगैरह होते हैं ये प्राथमिक के अंतर्गत आ जाते हैं। टिड्डा जो है वो भी आपका प्राथमिक में ही आता है, ठीक है। चलिए आरबीसी का जीवन काल कितना होता है? तो याद रखिएगा 120 दिन जो है वो आरबीसी का जीवन काल होता है। देखिए तो आरबीसी का औसत जीवन काल 120 दिन होता है। एक स्वस्थ वयस्क व्यक्ति के रक्त में औसतन आरबीसी की मात्रा जो है वो थ्री से पाँच मिलियन से तीन मिलियन से पाँच मिलियन से फाइव पॉइंट फाइव मिलियन तक होता है, ठीक है ना। कितना? तो पाँच से पाँच पॉइंट पाँच मिलियन तक जो है आरबीसी की मात्रा अपने शरीर में होती है अगर व्यक्ति जो है वो स्वस्थ है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। पीपल का वैज्ञानिक नाम क्या है ये पूछा गया है। तो पीपल का वैज्ञानिक नाम आपको याद रखना है फाइकस रेलिजियोसा। फाइकस रेलिजियोसा यह है जो है आपका पीपल का वैज्ञानिक नाम होता है। तो पीपल का वैज्ञानिक नाम फाइकस रेलिजियोसा होता है। तो वैज्ञानिक नाम यहाँ पर पूछे जा रहे हैं। तो शेर का क्या होता है, चूहा का क्या होता है, पीकॉक का क्या होता है, ये आपको पढ़ करके जाना है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। कोशिका की खोज किसने की थी? कल सेम टू सेम वही प्रश्न रिपीट कर दिया है आज। तो रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की थी। कल शाम को ही हमने इसको कराया था और आज सुबह पूछ लिया है। तो इसीलिए कहते हैं कि पूरा एग्जाम एनालिसिस देखा कीजिए, काफ़ी सारे प्रश्न तो आपको यहीं से मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने किया था। स्लाइडन तथा स्वान ने कोशिका सिद्धांत प्रस्तुत किया था। याद रखना कोशिका सिद्धांत किसने दिया? स्लाइडन एवं स्वान ने कोशिका सिद्धांत की खोज की थी और कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने किया था, जिसके अनुसार सभी सजीवों का शरीर एक या एक से अधिक कोशिकाओं से मिलकर के बना होता है तथा सभी कोशिकाओं की उत्पत्ति पहले से उपस्थित किसी कोशिका से होती है। यानी कि एक कोशिका होती है, फिर उसी एक कोशिका से जो है कई सारी कोशिकाएं टूटती रहती हैं और नई नई कोशिकाएं बनती रहती हैं। ये जो है सिद्धांत दिया गया था स्लाइडन एवं स्वान के द्वारा। चलिए द्रव्यमान का एसआई मात्रक क्या होता है? तो भाई द्रव्यमान का एसआई मात्रक किलोग्राम होता है, सबको पता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो द्रव्यमान की एसआई इकाई किलोग्राम होती है। द्रव्यमान की एसआई किलोग्राम है, इसे इसका प्रतीक जो है वो किलोग्राम द्वारा दर्शाया जाता है और इसे अंतर्राष्ट्रीय प्रोटोटाइप के ट्वेंटी के द्रव्यमान के रूप में परिभाषित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय बात करेंगे तो के ट्वेंटी कहते हैं, के जी ट्वेंटी कहते हैं, और वैसे इसका जो प्रतीक है वो के जी होता है, किलोग्राम होता है, ठीक है। चलिए गतिज ऊर्जा का गतिज ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या है? तो गतिज ऊर्जा का एसआई मात्रक जूल होता है, आपको याद रखना है। किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी द्वारा निरूपित की जाती है, इसकी एसआई इकाई जो है वो जूल होती है, ठीक है ना। तो गतिज ऊर्जा की सूत्र हमने कल ही आपको बताया था, one by two, one by two M V square, वो जो है इसका सूत्र होता है, ठीक है ना। चलिए वेग को बढ़ाने पर गतिज ऊर्जा चार गुना बढ़ जाती है, हमने आपको कल ही बताया था।
एफ ए एस एस आई की स्थापना कब हुई थी? तो F A S S I की स्थापना अगस्त 2011 में हुई थी। किस एक्ट के द्वारा हुई थी, एक्ट भी पूछ लेते हैं, तो पूरी जानकारी आइए आपको देते हैं, फुल फॉर्म भी बता देते हैं। तो भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण, ये इसका फुल फॉर्म होता है। इंग्लिश में बात करें तो food safety and standard authority of India, ये इसका फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना खाद्य सुरक्षा तथा मानक अधिनियम 2006 के अंतर्गत, एक्ट कौन सा 2006 का है, अंतर्गत किया गया था। यह प्राधिकरण स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत आता है। मंत्रालय कौन सा है? स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, ठीक है। इसका उद्देश्य खाद्य सामग्री के लिए विज्ञापन पर आधारित मानकों का निर्माण करना तथा खाद्य पदार्थों के निर्माण, विनिर्माण, भंडारण, वितरण, बिक्री आदि का नियंत्रण करना है, ठीक है ना। ये चेकिंग वेकिंग भी करने यही पहुंच जाते हैं एफ सी आई के लोग। चलो भाई दिखाओ क्या क्या तुम्हारे कोई दिक्कत तो नहीं है इसमें खाने पीने में, है ना। तो ये भी काम जो है एफ एस एस ए आई के द्वारा किया जाता है, ठीक है। प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? तो सबको पता है प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है, ठीक है ना। इसमें कुछ ज़्यादा बताने की बात है नहीं। आगे बढ़ते हैं। बुध ग्रह सूर्य की परिक्रमा कितने दिनों में करता है? तो भाई बहुत सिंपल सिंपल प्रश्न पूछे गए हैं। अठासी दिनों में जो है बुध ग्रह सूर्य की परिक्रमा कर लेता है। देखिए बुध ग्रह को आपको पता ही है, बुध ग्रह से पहले भी प्रश्न आया है, सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह है। बुध ग्रह सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है। बुध ग्रह पर सर्वाधिक तापांतर पाया जाता है, यह प्रश्न भी पूछा गया है। यह सबसे पहले सूर्य की परिक्रमा करता है और महज अठासी दिनों में यह सूर्य की परिक्रमा कर लेता है, क्योंकि सूर्य के बहुत पास में स्थित है तो सबसे जल्दी जो है सूर्य की परिक्रमा यह कर लेता है। जायगॉट में कितने क्रोमोसोम होते हैं? जी थोड़ा सा कंफ्यूजिंग वाला प्रश्न है क्योंकि आंसर इसका छियालीस होगा, लेकिन छियालीस ऑप्शन में नहीं दिया था, तो 46 के नियर बाई कौन सा था? तो 43 जो है वो यहाँ पर नियर बाई में दिया था। वैसे इस क्वेश्चन को कैंसिल किया जाएगा, एक्स्ट्रा नंबर दिए जा सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन अगर नियर बाई की बात करें तो तैंतालीस इसका आंसर लगाया जा सकता था। मानव कोशिकाओं में कुल छियालीस गुणसूत्र होते हैं जिन्हें तेईस जोड़ों में व्यवस्थित किया जाता है। इसके कारण युग्मक में एक से बजाय जो है दो एक्स गुणसूत्र होते हैं। अब देखिए एक बात और आपको बता दें, जैसे ही आपका एग्जाम समाप्त होगा, इसको इस चैनल को सब्सक्राइब करना आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण क्यों है वो हम बता दे रहे हैं। देखिए जैसे ही एग्जाम आपका समाप्त होगा, आंसर की आएगी, उस आंसर की को आप हमारे पास में सेंड कर देना। उससे क्या होगा कि आपको परेशान नहीं होना पड़ेगा, कौन-कौन से क्वेश्चन पर हमको जो है ऑब्जेक्शन लगाना है वो सब हम आपको बता देंगे। नंबर जो ऊपर दिया है उस पर आपको अपनी आंसर की सेंड कर देना है, ठीक है ना। बाकी इसकी मेंस की क्लास भी हम स्टार्ट करेंगे, जैसे ही आपका एग्जाम समाप्त होता है वैसे ही सोशल साइंस और साइंस की मेंस की क्लास भी हम फ्री ऑफ कॉस्ट स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने वाला कौन सा यंत्र है? तो माइक्रोफोन जो है वो ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। तो माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाला एक यंत्र होता है, ठीक है। चलिए शक्ति का मात्रक कौन सा है ये अब आपसे पूछा गया, तो शक्ति का मात्रक जो है वो वाट होता है। तो शक्ति का पूछा है तो बल का पूछा जा सकता है, तो बल का एसआई मात्रक न्यूटन होता है, ये भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं भाई, डीएनए और आरएनए में किसका अंतर होता है? मतलब एक तरह तो डीएनए होता है, एक आरएनए होता है, उसमें काफ़ी सारी चीज़ें तो सेम होती है, लेकिन किसी एक चीज़ का अंतर होता है, वो क्या है? तो आपका यूरेसिल जो है उसका अंतर होता है डीएनए और आरएनए में। चलिए देखते हैं क्या है अंतर। देखिए तो डीएनए में क्या क्या होता है, तो डीएनए में एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन और थाइमिन, ये चार जो आपके नाइट्रोजनी क्षार हैं वो आपके डीएनए में पाए जाते हैं। लेकिन आरएनए में क्या हो जाता है, तो आरएनए की अगर बात करें तो आरएनए में थाइमिन नामक क्षार नहीं होता है, उसकी जगह पर यूरेसिल होता है, ठीक है ना। तो आरएनए में क्या होता है, आरएनए में केवल थाइमिन आपका हट जाता है, इसकी जगह पर यूरेसिल आ जाता है। तो ये यूरेसिल ऑप्शन में दिया था, तो यूरेसिल आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। धातु और अधातुओं से भी बहुत सारे प्रश्न आज पूछे गए थे, ठीक है ना। चलिए, जैम के परिरक्षण में किसका इस्तेमाल होता है? तो देखिए जैम के परिरक्षण में चीनी का इस्तेमाल किया जाता है। चीनी को जैम में डायरेक्ट तो मिलाया नहीं जाता है, कैसे मिलाया जाता है? तो पैक्टिन पाउडर का उपयोग जैम और जेली को संरक्षित करने के लिए किया जाता है। अब ये पैक्टिन पाउडर जो है वो शुगर से मिलकर के बना होता है, ठीक है ना। तो ऑप्शन में अगर चीनी दिया था तो चीनी आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ग्रेफाइट में कौन सा संकरण पाया जाता है, यह प्रश्न पूछा गया था। तो ग्रेफाइट में आपको पता है एस पी टू संकरण जो है वो ग्रेफाइट में पाया जाता है। अब ग्रेफाइट पूछ लिया है तो हीरा भी पूछा जा सकता है। तो हीरा में जो है एस पी थ्री संकरण आगे आपकी शिफ्ट में पूछा जाएगा कि, कि हीरे में कौन सा संकरण होता है, तो हीरे में जो है एस पी थ्री संकरण पाया जाता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। उससे पहले आपको बता दें भाई PQRS की जो वीडियो हमने अपलोड की है, अगर आप अच्छे से उसको शेयर करेंगे, अच्छे से पूरा देखेंगे तो हम उसका सेकंड पार्ट भी लेकर के आएंगे, क्योंकि सेकंड पार्ट में एडवांस लेवल का हम कराएंगे। आपके एग्जाम में PQRS अगर पाँच पूछे जा रहे हैं तो चार बिल्कुल सिंपल लेवल के पूछे जा रहे हैं, एक जो है वो हाई लेवल का पूछा जा रहा है। हर एक PQRS को कैसे सॉल्व करना है उसकी ट्रिक हमने वहाँ पर बता दी है। इसके अलावा जो सोशल साइंस वाले हैं, सोशल साइंस वाले, उनके में जो है एक नया टॉपिक ऐड हुआ है जो आपका गुट निरपेक्षता है। यहाँ से बहुत सारे प्रश्न पूछे गए हैं, तो गुट निरपेक्षता पर हम बहुत जल्दी एक वीडियो लेकर के आने वाले हैं। देखिए हमारा काम सिर्फ ये नहीं है कि आपको एग्जाम एनालिसिस कराएं और निकल जाएं, हमारा काम ये भी है कि अगर आपके एग्जाम एनालिसिस में कोई नया टॉपिक जुड़ रहा है, कोई नया टॉपिक व्यापम पूछ रहा है, तो उसके ऊपर एक अलग से वीडियो थ्योरी और एमसीक्यू दोनों हम बना देते हैं, ठीक है। चलिए, सतत विकास का विचार जो है वो किसके द्वारा दिया गया था, ये पूछा गया। आइए आंसर बताते हैं। तो जो ग्रो हरलेम ग्रो हरलेम ब्रंटलैंड जो है, इनके द्वारा जो है सतत विकास का जो है आपका सिद्धांत दिया गया था। देख लीजिए, सतत विकास की शब्द की उत्पत्ति हमारा साझा भविष्य नामक एक पत्र में हुई थी। वैसे इसकी उत्पत्ति हुई थी हमारा साझा भविष्य नामक एक जो है पत्र में, पेपर में, ठीक है ना, जिसे ब्रंटलैंड आयोग के द्वारा जारी किया गया था। सतत विकास शब्द का पहली बार प्रयोग नॉर्वे के प्रधानमंत्री, तो नॉर्वे के प्रधानमंत्री ग्रो हरलेम ब्रंटलैंड ने उन्नीस सौ सतासी में सतत विकास का प्रयोग किया था, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है। और आगे बता देते हैं कि कौन-कौन से प्रश्न आपके एग्जाम में कौन-कौन से टॉपिक से प्रश्न पूछे गए हैं। तो देखिए, खाद्य प्रसंस्करण से कुल मिलाकर के छः से सात प्रश्न पूछे गए हैं, आगे भी आपसे पूछे जा सकते हैं। अम्ल और क्षार से दो से तीन प्रश्न, पीएच स्केल से तीन प्रश्न पूछे गए थे, लगभग चार प्रश्न आपके फसल चक्र से पूछे गए थे। इसके अलावा इसके अलावा देखिए, धातु एवं अधातु, धातु एवं अधातु से लगभग तीन से चार प्रश्न धातु अधातु से पूछे गए हैं, ठीक है ना। हालांकि प्रश्न हमारे पास में नहीं आ पाए हैं, लेकिन धातु अधातु से तीन से चार प्रश्न पूछे गए हैं। केमिस्ट्री में आपसे क्या पूछा गया, तो अम्ल और क्षार की जो मतलब कि जो आपका घनत्व वगैरह होता है ये पूछा गया है, कितने पीएच स्केल पर जो है अम्ल जो है मतलब ज़्यादा होगा कम होगा, तो ये सब यहाँ पर पूछे गए हैं, ठीक है। और एक दो सवाल भी आपके एग्जाम में पूछे गए हैं फिजिक्स में, जिसमें कि वही गति वाला सूत्र लग रहा था, चाल बराबर दूरी बटे समय का सूत्र लगा करके आंसर निकल रहा था, औसत चाल वगैरह पूछी गई थी, तो ये भी आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, ठीक है। सब्जेक्टिव पैडागोजी की अगर हम बात करें तो कुल दस प्रश्न जो है वो आपके सब्जेक्टिव पैडागोजी से पूछे गए थे और सारे के सारे प्रश्न लॉजिकल थे, उन्हें आप अपने दिमाग से थोड़ा सा दिमाग लगा करके आप उन्हें सॉल्व कर सकते थे, ठीक है। चलिए नंबर की बात करते हैं कि आज हमें कितने नंबर तक के लोग मिले हैं। तो देखिए आज हमें एक सौ बारह, ठीक है, एक सौ सात, एक सौ पाँच, संतानवे, तिरानवे और नवासी, ये इतने नंबर के लोग जो है आज हमको यहाँ पर मिले हैं, ठीक है ना। लगभग लगभग पेपर काफ़ी सरल आ रहा है। जो लोग बेसिक तैयारी किए होंगे वो आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं, और जो ज़्यादा डीपली पढ़े होंगे उनके लिए पेपर कठिन हो जाएगा। ज़्यादा डीपली नहीं पढ़ना था, बेसिक ही आपसे पूछ रहा है, ठीक है। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं पीडीएफ कहाँ पर मिलेगी। तो Success junction नाम से हमारा Telegram चैनल है भाई, 2000 होने वाले हैं इसमें, आप भी जाकर के तुरंत ज्वाइन कर लीजिए जिससे कि 2000 पूरे हो जाएं। Success junction यहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिलेगी। इसके अलावा एक और चैनल है हमारा Success junction लाइव, यहाँ पर आपको काफ़ी सारी किताबें फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती हैं पीडीएफ फॉर्म में, ठीक है ना। यादव सर के जो क्लास नोट्स वगैरह हैं और जो इंग्लिश की काफ़ी अच्छी अच्छी बुक्स हैं मैम की जो है, वो सब आपको यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाने वाली हैं। ब्रह्मास्त्र वगैरह जो है ना, नई नई बुक्स आई हैं, फॉर्मूला वगैरह, वो सब आपको यहाँ पर मिल जाएंगी फ्री ऑफ कॉस्ट में। आप जाकर के डॉक्यूमेंट सेक्शन से फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। पटवारी की पूरी आंसर की आपको यहाँ पर मिल जाएगी, एक साथ में आप जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। सर्च कर लेना, सर्च करने पर मिल जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो इस वाले चैनल को आप ज्वाइन कर लेंगे जिसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, इसी में आपको इसकी लिंक भी देखने को मिल जाएगी, ठीक है। चलिए अब भाई वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के पास में, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि शिक्षक भर्ती से संबंधित कोई भी अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके और जो भी नया टॉपिक आए उसके बारे में सबसे पहले हम ही वीडियो लेकर के आएंगे। गुट निरपेक्षता का वीडियो कल सुबह आपको मिल जाएगा सोशल साइंस वालों के लिए, और साथ में जीके जीएस फॉरेस्ट में भी ये टॉपिक को कवर किया जाएगा, ठीक है। तो चलिए जल्द ही मिलते हैं आज शाम वाले एग्जाम एनालिसिस में सबसे पहले, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।